Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार में integrated course BA plus BEd और BSc+bed के बारे में। दोस्तों इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं कि बिहार में आप बीए और बीएड एक साथ कैसे कर सकते हैं या फिर बीएससी और बीएड एक साथ कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको बता दूं, ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी दरभंगा द्वारा एक कंबाइंड एंट्रेंस एग्जामिनेशन लिया जा रहा है। दोस्तों इसमें बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी भी शामिल है। दोस्तों इसमें एग्जामिनेशन के बाद होगा क्या कि जैसे कि काउंसलिंग होगा, एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद काउंसलिंग कराने के बाद दोस्तों उसमें जो भी कॉलेज आपको अलॉट होंगे, आप ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी से जितने भी कॉलेज एफिलिएटेड हैं और या फिर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर से जितने भी कॉलेज एफिलिएटेड हैं दोस्तों, इन सारी कॉलेजों में आप काउंसलिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको जो भी कॉलेज अलॉट होगा उसमें आपको एडमिशन लेना होगा। तो दोस्तों आइए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आखिर इसके लिए Apply Online कैसे करना होगा और एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए आपको application fee क्या देना होगा, कब तक लास्ट डेट है, इन सारी चीज़ों की जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखें। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आइए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Bihar integrated b ed examination के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप ये एग्जाम क्वालिफाई करके एडमिशन ले लेते हैं तो दोस्तों आपको ये कोर्स जो है integrated course 4 ईयर का कोर्स होने वाला है। दोस्तों अगर आप बीएड और बीए अलग अलग करते हैं दोस्तों तो आप सबसे पहले आपको बीए कंप्लीट करना होगा। बीए कंप्लीट करने के बाद 2 ईयर का बीएड कोर्स करना होगा। तो दोस्तों इस प्रकार आपको लग जाएंगे 5 ईयर। अगर आप दोस्तों integrated course जैसे बीए और बीएड एक साथ करते हैं तो दोस्तों आपको 4 ईयर में ही आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। या फिर bsc+bed करते हैं तो भी दोस्तों आपका 4 ईयर में कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों ये आपको बीएड करने का एक अच्छा ऑप्शन है। दोस्तों आप इसको BA combined entrance examination qualify करके आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। तो दोस्तों आइए अब हम बात कर लेते हैं कि इम्पोर्टेंट डेट के बारे में। दोस्तों एप्लीकेशन कब से शुरू है और कब तक लास्ट डेट है, कब तक एडमिट कार्ड आएगा, इन सारी चीज़ों की जानकारी मैं आपको दे देता हूँ। तो दोस्तों ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है दोस्तों 1 जुलाई से शुरू कर दिया गया है और इसका लास्ट डेट है दोस्तों 1 अगस्त तक निर्धारित किया गया है। इसके लिए दोस्तों एडिटिंग का भी डेट इसमें दिया गया हुआ है। अगर आपके एप्लीकेशन फॉर्म में कोई भी डिटेल गड़बड़ हो जाता है या फिर मिसमैच हो जाता है कोई भी डिटेल, तो आप 2 अगस्त से 5 अगस्त के बीच में सुधार कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। दोस्तों एडमिट कार्ड जो है 18 अगस्त को जारी कर दिया जाएगा और इसका एग्ज़ाम जो है 21 अगस्त को रखा गया है। इसका रिजल्ट जो है दोस्तों 27 अगस्त को जारी कर दिया जाएगा। दोस्तों अगर आप इस एग्ज़ाम में क्वालिफाई, क्वालिफाई होते हैं तो इसमें आपको काउंसलिंग के लिए मौका मिल जाएगा। काउंसलिंग कराने के लिए दोस्तों उसका नोटिफिकेशन अलग से जारी किया जाएगा, उसके बाद आप काउंसलिंग कराएंगे।
दोस्तों आइए अब हम बात कर लेते हैं एंट्रेंस एग्जामिनेशन फ़ी क्या होने वाली है। तो दोस्तों आपको बता दूं एक हज़ार रुपया दोस्तों जनरल के कैटेगरी वाले कैंडिडेट के लिए फिक्स किया गया। तो दोस्तों आप एक हज़ार अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं तो दोस्तों आपको एक हज़ार रुपये पे करने पड़ेंगे। तो दोस्तों वहीं आप दोस्तों अगर आप ईबीसी या फिर बीसी या फिर वुमेन या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में है तो दोस्तों आपको साढ़े सात सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। वहीं दोस्तों अगर आप S C S T category में हैं तो वहाँ पे आपको पाँच सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। तो दोस्तों आइए हम बात कर लेते हैं category wise seat reservation के बारे में। तो दोस्तों आपको बता दूं जो भी एससी कैटेगरी में है उनको 16 परसेंट का रिजर्व सीट रखा गया है। दोस्तों अगर आप एससी कैटेगरी में हैं तो एक परसेंट का सीट रिजर्व रखा गया। अगर आप ईबीसी कैटेगरी में हैं तो 18 परसेंट का सीट रिजर्व रखा गया। और बीसी कैटेगरी वालों के लिए दोस्तों 12 परसेंट का सीट रिजर्व किया गया। और जो भी आरक्षित महिलाएं हैं उनको तीन परसेंट का सीट रिजर्व किया हुआ है। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में हैं तो आपके लिए दस परसेंट सीट रिजर्व करके रखा हुआ है। दोस्तों अगर आप जो भी सीटें इसमें बचती है दोस्तों वो सारे सीट जनरल कैटेगरी वालों के लिए चला जाएगा। दोस्तों अगर यहाँ पे लिखा हुआ है दोस्तों जो आवेदक बिहार राज्य के मूल निवासी नहीं है वे बिहार राज्य के संस्थानों में आरक्षण कोटियों के लिए क्रमांकित सीटों पर नामांकन हेतु सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा बिहार सरकार के अनुसार पात्रता प्राप्त नहीं होंगे। तो दोस्तों आपको बता दूं जो भी बिहार के निवासी नहीं है दोस्तों उनको कोई भी रिजर्वेशन नहीं मिलने वाली है, वो जनरल कैटेगरी में आ जाएंगे।
तो दोस्तों आइए हम बात कर लेते हैं कि आखिर आप ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर पाएंगे। तो दोस्तों आपको बता दूं मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्ट अप्लाई लिंक दे रखा है, आप उस पर डायरेक्टली टैप करेंगे, टैप करके आप अपना डिटेल फिल करके आप फॉर्म को सबमिट करेंगे। दोस्तों अगर आपको कहीं भी कोई भी कंफ्यूजन लगती है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि कैसे आप बिहार में आप बीए और बीएड और बीएससी और बीएड एक साथ कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे ही अपडेट्स और जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you दोस्तों।